हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने manjar bhag 2 पुस्तक के सारे कविता संग्रह को समाप्त कर चुके हैं, अब हम लोग manjar bhag 2 के कहानी वाइज चैप्टर सभी को डिस्कस कर लेंगे, जो कि उत्पाद सिपाही के लिए बेहद इम्पोर्टेंट है, क्योंकि नागपुरी में इसमें जो manjar bhag 2 पुस्तक है इसी से प्रश्न उसमें पूछे जाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग आज bhaphalkanda कहानी जो है वो बुक में दिया गया है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो चैप्टर का नाम है आपका bhaphalkanda। ठीक है, ये प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो चलिए इसको हम लोग आरंभ करते हैं। देखिए, इसमें जो मेन जो कहानी है, इसका जो मेन किरदार, किरदार जो है वो है शंकर। ठीक है, तो शंकर से कहानी स्टार्ट होता है। जैसे कि शंकर कै ठो बात केकरो से नी कहे, मतलब शंकर के पास कुछ ऐसे ऐसे बात होते हैं जो शंकर किसी के साथ अपने बात को साझा नहीं करता है। कहे कि नहीं पारे से बात न खे, कहबे नहीं करे, मतलब कहने नहीं पाता है ये बात नहीं है, लेकिन वो कहबे नहीं करता है। ठीक है, उकर मन में होवे वाला कहिए के का होई। ठीक है, उसके मन में ये सब चलता था कि किसी से अपना बात कहने से ही क्या होगा। ठीक है, कोनो फायदा नहीं खे। ठीक है, माने कोई फायदा नहीं है। मने मन बात क्या होता है, सलगेला, मतलब मन ही मन बात जो है क्या है वो उत्पन्नता है या धधकेला जे धुंगियाएला भीतरे भीतर और, और फिर जखन तखन इकर याद बेस या बेकार रह जाएला। मतलब किसी से कहते वक्त भी वो बात याद आ जाएगा तो उससे रिलेटेड आपके मन भाव कुछ बिगड़ सकते हैं। ठीक है, तो ये सब बात किसी से कहने से फ़ायदा नहीं है, ऐसा शंकर सोचता था। ठीक है, बगरा तो बेकार मन के अपन खराब करे और दूसरों कर एक ठो मन बेकार करे कर धंधा कोनो बात के कहे में हो जाला। मतलब जब हम लोग अपना बात किसी के साथ कहते हैं तो अपना मन तो खराब उसके साथ होता ही है, लेकिन उसका भी मन क्या है उसके साथ निगेटिव सेंस, ठीक है, काम करने लगेंगे, यानी कि उसका मन भी खराब हो जाएगा। इसीलिए कुछ ऐसे बात होते हैं जिन्हें किसी से कहने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। आगे का स्टांजा है इसमें कि ई बात वैसने कुछ में है जेके कहे शंकर नी खोजे। अब ये जो बात जो उसके मन में था ये उसी में से कुछ था कि कहने पर इसका मन भी बुरा हो जाता, जो सुनता उसका मन भी बुरा हो जाता, ये बात उसी में से था। ठीक है, आँख से देखे, मतलब आँख से इसको क्या है देखा, कान से सुन है या कहेक माने उकर पूरा जानकारी कानूनी अल्फाज में दुरुस्त या होशो हवास में ओकर मन और बुद्धि के छुई है। मतलब वो बात से वो परिचित था कि उसका जो कानूनी अल्फाज है वो कैसा होगा, उसमें होश हवास में जो उसके मन में बात चल रहा है, यानी कि उसके जो मन बुद्धि है उसमें चल रहा है, ये सब क्या था, उसके दिमाग में पूरा पूरी उसको ज्ञात था। ई बात के केकहो नी कहलक और कहबो नहीं करी। अब ई बात को किसी के साथ वो साझा नहीं करेगा और साझा करबो नहीं करेगा आगे भविष्य में भी, ठीक है। अगर कहिए दे तो कोनो उपचार एकर तेहे नहीं होई। यदि मान लेते हैं किसी से कह भी देगा तो इसका उपचार होने नहीं पाएगा। कम से कम शंकर कर मन में जे घाव हो जाए से साइत नहीं भरी। और मान लेते हैं कि शंकर के मन में जो घाव उस बात को लेकर के है, मान लेते हैं कि वो नहीं भरेगा, ठीक है। नी सुखी आपने बखली घाव मन के बैखला और गोटे शंकर बखली ओकर जिंदगी केरमे केरमे मगर की गहीर होए के। अब ये घाव मान लेते हैं नहीं सूखेगा, नहीं भरेगा, तो उसके मन में क्या हो जाएगा, ये बैठ जाएगा, ठीक है। और बैठ जाएगा और बाद में इसको क्या है, मने मने याद आएगा, तो उसका क्या है, नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। अब आगे है कि रांची कने कने परसत है, पसरत है, का तैर पसरत है, ठौर पाना गाढ़ होए जाला। आगे है कि रांची जो है कैसे कैसे बढ़ रहा है इधर उधर, ठीक है। और इसका जो है ठौर पाना माने इसका पता ठिकाना नहीं है, ठीक है। कतई रंग कर और बेरंग कर पसरत है, पले पल छने छन, रात और दिन, दिन और रात, रांची कर संगे घर दूरा पसरत है। रेल मोटर पसरत है, पसरत है आदमी कर रेला, बरन बरन कर जैसे कोनो छोट नदी में कहों से अचक्का सौभे बगरा पानी आए के उकर आपन नाने नान धार पानी के उलट पुलट कर देवेला सेहे तरी। कहने का मतलब है कि रांची का विकास कैसे कैसे हो रहा है, कैसे कैसे अलग अलग समुदाय के व्यक्ति वहाँ पास क्या है, बस रहे हैं, ठीक है। कैसे कैसे वहाँ पास मकान बन रहा है, सड़क नली नाला ये सब बन रहा है, ठीक है। रेल मोटर कैसे चल रहा है, ठीक है। तो ये सब डेवलप के बारे में इसमें बात किया जा रहा है, ठीक है। उसका कोई ठिकाना नहीं है, मतलब रांची ऐसा उसको प्रतीत हो रहा है जैसे कि कोई छोटा सा नदी में अचानक बहुत सारा पानी का बाढ़ आ गया हो, ठीक है।
एक ठो गाड़ी कर लीक के जैसे कतना गाड़ी एके संगे चल के कतना कतना लीक कर देवेला से तैर। मतलब मान लेते हैं कि एक नदी है, वहाँ पास एक जो है गाड़ी क्या होता है, पार होता है। तो पार होता है तो लीक यानी कहने का मतलब कि उसके जो है पहिया उसका चिन्ह बना जाता है। तो उसी पर क्या होता है कि अगला जब गाड़ी आता है, वाहन आता है, तो उसी पर देखा देखी उसी पर पार होता है। ठीक है, तो वैसे क्या है कि बहुत सारा लीक बन बन गया है रांची में। ठीक है, पसरत हे रांची तरिया ठाव ठेना मन कतना गांव घर के समुदाय के खेत खलिहान टंगरा टुंगरी गड्ढा डोढ़ा के समुट के जैसे पानी में तेल पसरेला सतरंगी होए के। मतलब रांची उसको ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे कि बहुत ज़्यादा अचानक डेवलप हो रहा हो यहाँ पास। ठीक है, बहुत सारा उद्योग निर्माण बन रहे हो। ठीक है, और उसको ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे कि पानी के ऊपर तेल की बूंदा यदि हम लोग गिराते हैं तो सारा पानी में वो फैल जाता है। तो उसको ऐसा ही लग रहा है कि रांची अब पानी में गिरी तेल की बूंद की तरफ फैल रहा है। ठीक है, आगे है कि पैछला नाप कर गांव कर नक्शा और सीमान मन लुक लुकायक जात है। मतलब जो पीछे वह गांव का सीमाना यानी कि बाउंड्री और जो नक्शा देखा था वो क्या हो जा रहा है, अब नुका जा रहा है। कहने का मतलब अब भूला जा रहा है, क्योंकि अब बाउंड्री उसका बढ़ते जा रहा है दिन प्रतिदिन, बहुत सारा नक्शा में चेंजिंग होते जा रहा है। ठीक है, कल कारखाना ओकर सिलाखना, ठीक है, बड़का बड़का आकाश के छुए से तैर चोंगा, मने जैसे बड़का बड़का पक्का चमचमाल सड़क और संपैत के ओगरे हे, हे से तैर। मतलब उसको ऐसा लग रहा है कि बहुत बड़ा बड़ा उद्योग लग रहे हो। ठीक है, और बड़ा बड़ा गगनचुंबी इमारत बन रहा हो। ठीक है, और जैसे कि संपत्ति है उसको उगरने के लिए कुछ आदमी बैठे हो, उसको ऐसा महसूस हो रहा है, और सड़क बहुत चमचमाता हो उसको प्रतीत हो रहा है। से से दिन वो धुरवा जाए रहे। उस दिन कहाँ जा रहा था वो? धुरवा जा रहा था। ठीक है, रांची में ही धुरवा है। ठीक है, धुरवा में सुकरा हिया भेंट ठाव करलक। अब रांची में कहाँ गया था? धुरवा। धुरवा में किसके पास गया था? तो सुकरा के पास, याद रखिएगा। ठीक है, जब धुरवा गया तो सुकरा के साथ भेंट भेटा शंकर किया। बात कथा करते जाड़ कर दिने सूरज छहिया लग लागलक तो सुकराय घरे तनी भात पानी कर के सेक्टर तीन बटे जगन्नाथ से भेंट करे ले जाई खोजलक।
चूँकि ठंडी का दिन था और सूरज भी क्या थे, उग गए थे, तो वहाँ पर क्या हुआ, खाना पीना उसी के घर खाया और फिर सेक्टर तीन में गया, जगन्नाथ से मिलने के लिए सेक्टर तीन की ओर चल पड़ा। उके कौन बट से घर जाई होई से कर सुबिस्ता तेहे सुकरा उके जगन्नाथ मंदिर कर पूर्व भरे से जे ठाव मन एखनो खाली है से जगन से पहुँचाए और अगुवाए रखलक और उके कहलक सोझे जाबे होलो ठीक, ठीक है, न्यू मार्केट ठीना पहुँचबे। अब सुकरा उसको जगन्नाथ मंदिर के ठीक पूरब साइड वाला जो खाली मैदान है उसी के आस आस पास से रास्ता उसे दिखा दिया और जब उधर में वो जाएगा तो कहाँ पहुँचेगा, न्यू मार्केट के स्थान पर पहुँचेगा, ऐसा सुकरा शंकर को बता दिया था। ठीक है। शंकर के तनी हेवाल नहीं चाड़े धुरवा का डहर कर ठीक थाप नहीं भेटाए तो तेव चलक और अगुवालक शंकर। ठीक है, लेकिन शंकर जो है धुरवा का रोड उसको आ, सड़क के बारे में जो समझाया था सुकरा उसको समझ में नहीं आया, लेकिन फिर भी क्या है तब भी वो चल दिया आगे आगे। ठीक है, आगे देखते हैं। थोड़ेक दूर में कई ठो झोपड़ा झोपड़ी छोटे घर मन है। थोड़े दूर में क्या है, कई जो है झोपड़ी है और छोटा मोटा घर मकान है। कूली कबाड़ी मन रहना कोनो तैर सासैत विपैत में। वहाँ पास कैसा देखा कि वहाँ पास ऐसा उसको लगा कि वहाँ पास कूली कबाड़ी मन वाला लोग रहते होंगे। ठीक है, कैसे भी करके जीवन यापन करते होंगे वहाँ रह करके झोपड़ी में। ठीक है, घर उ मनक का कहब उ तो घर के खुंदवाव तैर न खे। मतलब उसको ऐसा लगा कि घर इसको क्या बोले, वो तो घर के आकार के जैसा भी नहीं दिख रहा है। फाटल पटिया थोड़ेक टीन कर पुरना चादर और काही जाही दे के कोनो तैर मुड़ी ढुकाए कर ठाव होई होई इमन में। उसको ऐसा लग रहा था कि फाटा टूटा कोई चादर हो, ठीक है, और कुछ फाटा टूटा पटिया हो, उसको ऐसे ही लगा दिया गया है उसमें अपना सर छुपाने के लिए। ठीक है, हीने हुने यही मन है और वहाँ के आसपास क्षेत्र में उसको कैसा लगा कि यही सब इतना दूर में आसपास के क्षेत्र में है। आगे जे घर दूरा मन रहे से कर भीत मन है। ठीक है, और आगे उसके बाद जो घर दूरा थे उसमें भीत थे, यानी कि दीवार था, और यहाँ झोपड़ा झोपड़ी में दीवार नहीं था।
छोटे छोटे झिटकी मन भीत धंसल मन। अब कुछ दूर पर छोटे छोटे घर वाला था, कुछ दूर पर उसका जो दीवार था वो गिर रहा था, धंस गया था, ठीक है। एहे लाइल आगे कोनो गांवक डीह रहे होई। अब उसको ऐसा लगा कि आगे कोई गांव का डीह है, बारी झाड़ी रहे होई। सोचते गुनते शंकर जाए लगलक। अब ये सब देखते हुए सब चीज वो जाने लगा आगे की ओर, ठीक है। चलिए आगे है बढ़ते हैं हम लोग भी। एक ठो जनाना आगे बटे देख के हकाए के कहलक, बगरा उसन ना मार पीट कर धुचुआ बाप। मतलब एक आदमी क्या कर रहा था कि अपने बेटा को पीट रहा था, तो ये बोला कि बगरा वैसे मत अपने बच्चे को मारिए, ठीक है। छुआ के थापा थापी मारबे की ओकर बोली से डर मेसा रहे और अकबकियो रहे। अब जो शंकर बोल रहा था कि उसको थापा थापी मारिए ऐसे मत मारिए, अब शंकर की आवाज़ में डर उसमें भी था और अकबक भी था कि वैसे मार रहा है, तो जल्दबाजी में ये बोला, डर के साथ ही बोला था। शंकर आगे देखलक तो एक ठो अधेड़ ले चंदला एकन आदमी एक ठो बरिस दस ग्यारह तैर कर छुआ के धरले धीराते खीस में जंगल लेगत रहे, ठीक है। मतलब आगे देखा कि एक जो है अधेड़ ले आदमी, मतलब चंदला आदमी माने बहुत बड़ा आदमी, एक छोट लड़का के दस ग्यारह साल के छुआ के धर के जंगल में लेगत रहे। ऊ अंदाज तीस पैंतीस हाथ आगे रहे। अब शंकर से वो कितना आगे था, तो तीस पैंतीस हाथ आगे वो मतलब था। शंकर हकाय ताकलक, ए बौ के ही की सुन तो। शंकर उसको बोला कि आप कौन हैं सुनो तो। मगर वो आदमी का सुनी, वो आदमी शंकर की आवाज़ नहीं सुना। उलझट के देखलक तक नहीं। अब वो आवाज़ सुनबो नहीं किया और साथ ही साथ उलट करके वो पीछे देखा तक भी नहीं। शंकर तनी एकन डेग उसरालक मगर की उकर नझो नजकाते उ आदमी छुआ के ले ले अब एक ठो कुरिया में ढुक जाए रहे। अब शंकर थोड़ा सा तेजी से चलना प्रारंभ किया कि उसके पास अब जाते हैं, लेकिन वो आदमी क्या हुआ कि पास में एक क्या था, उसका घर था, उसी में वो क्या हुआ जाके ढुक गया जल्दी से, ठीक है। चलिए आगे है कि और गोहराई से उठाव सिहर गेलक सिहर गेलक उतना कन दोपहरिया। अब उसमें उतना दोपहरिया था, वो अपने बच्चा को मार रहा था, तो शंकर उसको देख करके क्या हुआ, सिहर गया। शंकर कर मन एकदम में बिलबिलाए गेलक। शंकर का मन कैसा हो गया, एकदम बिलबिला गया, ठीक है। छुआ कर कांदेक चिकरेक और उकर बापक माउर। शंकर हंकालक बाहरहे डहर से चिकरलक, मगर तब तक तो बेदम माउर पड़ जा रहे। अब शंकर क्या हुआ कि उसको देख करके एकदम ही बिलबिला गया था कि कैसे छुआ रो रहा है, जो बच्चा रो रहा था पिटाते हुए, वो इतना मार मारा था उसको कि लड़का जो है बहुत रो रहा था। शंकर भी उसको देख करके अब मतलब क्या हुआ, हकाया, मतलब थोड़ा सा चिल्लाया, ठीक है, कि क्यों उसको मार रहे हो, ठीक है। लेकिन तब तक उसको बहुत मार पड़ गया था वो बच्चा को, ठीक है। तनी एकन दूर में थोड़े कन भैंस बंधवा आहिर मन नहात धोवात रहे से के हंकालक शंकर, अरे आप लोग देखिए ना। अब उससे कुछ दूर आगे क्या था कि एक अनजाना आदमी, ठीक है, मने भैंस बंधवा मने कि अनजाना आदमी, उसको मतलब बाहरी आदमी था। तो एक बाहरी आदमी जो मतलब उसको बुलाया और बोला कि अरे आप लोग देखिए ना, ये कैसे मार रहा है, आप लोग इसको कुछ नहीं समझा रहे हैं, ठीक है। एक झन उ मन में कूद गेलक और भीतरे से मूड़ फाटल छुआ के निकलाते आलक और लारू पाथू लहू में निहाल। अब एक आदमी उसी में से दौड़ करके आया और वो लड़का को अंदर से निकाला, तो देखा कि इसका जो सर था वो फटा हुआ था और उसके सर से जो है खून जो है वो आसपास निकल रहे थे, ठीक है। शंकर के बुझालक उकर नजर गेंदरत है, उकर होश बेड़ाए बेड़ा थे। अब शंकर को ऐसा लगा कि उसका देख करके इसको चक्कर आ रहा है, इसका होश उड़ रहा है, ठीक है। तब तक देखलक भीतरे से ओहे अधेर आदमी निकलत है। अब जो आदमी उसको पीट रहा था, जो लंबा चौड़ा आदमी था, वही आदमी अंदर से निकल रहा था। अब उकर खीस का ठा में डर और शोक अफसोस चेहरा के ढपले रहे। अब शंकर का इतना खीस उस पर बना था कि इसका डर और इसका अफसोस जो है वो ढप गया था, मतलब गुस्सा से उसको दिख रहा था। शंकर चिन्हलक उ पोढ़ा रहे, ठीक है। शंकर क्या चिन्हा कि वो पोढ़ा रहे, लेकिन शंकर कर खड़ा रहे हियाव नी पुरलक, खाली सुनलक पोढ़ा कहत रहे, एक तो सार खेत डाँड़ गेलक, कोनो काम धंधा का ठेकान नहीं, तहाँ कूली काम कर के माड़ भात मोय देबे करोन, मुला की bhaphalkanda तेहे मोर जीव के हलकाइन कर देलक। अब उसको देखा तो शंकर भी उससे डर गया था, तो शंकर वहाँ एक भी मिनट ज़्यादा देर नहीं रहा, वो वहाँ पर चल पड़ा। लेकिन जब वो जा रहा था तब वो सुना कि जो जो व्यक्ति था, पोढ़ा था, उसको अपने बच्चों को बोल रहा था कि एक तो सर जो है काम धंधा का कोई ठिकाना नहीं है, खेती बाड़ी भी क्या है सब डंड हो गया, मतलब नहीं उसका उपज हुआ, ठीक है, और कैसहूँ bhaphalkanda पर जिंदगी मतलब बिता रहे हैं, इस टाइप से उसको बोला, ठीक है। आगे है इसके बाद कि औरो सुनलक शंकर खाले bhaphalkanda ले खा और खा, ठहर के सभे खावा bhaphalkanda। अब वो अपने बच्चा को बोल रहा था कि ले खा bhaphalkanda, ले खा। अब आदमी और भी जो थे वो सबको बोल रहा था कि आप भी, आप लोग भी ठहरो, सब कोई bhaphalkanda खाओ, ठीक है। ऐसा मतलब शंकर जाते हुए सुना। शंकर कर मन में होलक जे बेरा उ रसियन होटल जगन दूधिया बाती कर हेठे चिकचिकाल सड़क में सांझ बेरा पार होत रहे, जैसे इतना ठाठ बाट, मतलब जिस समय वो रशियन होटल के नीचे से गुजर रहा था उसमें दूधिया लाइट, बहुत सारा लाइट बल रहा था और पूरा जो रास्ता था वो जगमगा रहा था, चकमका रहा था, मतलब पूरा आलीशान उसको उसमें लग रहा था। इतना रंग विकास और कल कारखाना, इतना इतना बात में कोनो जगन कोनो दोष है, कोनो जगन समाज कर घाव है, जेकर चलते धुचुआ के bhaphalkanda तुलुक नी भेटाए। अब ऐसा उसको देख रहा था कि कहों जो पूरा रास ठाट बास है, कभी कभी झोगी झोपड़ा है, कभी कभी खाने के लिए बहुत सारा लग्जरियस सामान है, कहीं जगह किसी को खाने के लिए bhaphalkanda भी नहीं है, ऐसा उसको इस समय महसूस हो रहा था। थोड़े दिन आगे एक ठो मंत्री कहत रहे, though we have pleaded for socialism unfortunately we have not been able to go beyond the outline. ठीक है, यद्यपि हम लोग क्या किए हैं कि कसम खाए हैं कि समाजवाद यानी कि समाज को आगे लेकर के चलेंगे, लेकिन दुर्भाग्य से क्या है, अनफॉर्चुनेटली का मतलब दुर्भाग्य से हम लोग अभी तक उसके आगे नहीं जा पाए हैं। ठीक है, ऐसा वो बो, आ, बोलते किसी नेता को सुना था। केकर से कही शंकर का कही के सुनी से तेहे ई बात के केकरो से नी कहई है। मतलब यही जो बात था कि कोई समाज में जो व्यक्ति है, कोई बहुत अमीर है, कोई बहुत गरीब है, कोई आलीशान बिल्डिंग में रह रहा है, कोई झुग्गी झोपड़ा में रह रहा है, कोई बहुत किस्म किस्म का खाना खा रहा है, किसी के खाने में bhaphalkanda तक नसीब नहीं है। तो इसी सब जो बात था उसको सब पता था, उसको दिमाग में सब विचारधारा बनता था, चलते रहता था, लेकिन और उसके बाद वो कोई समझने वाला नहीं था, तो यही बात किसी और से कहना नहीं चाहता था। तो दोस्तों ये था bhaphalkanda जो कि प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा लिखा गया है। ये manjar bhag 2 पुस्तक का बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप झारखंड उत्पाद सिपाही का तैयारी कर रहे हैं तो manjar bhag 2 ऑल ओवर बुक पढ़ना आपके लिए बेहद इम्पोर्टेंट है। तो जो है आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ से एक नागपुरी भाषा साहित्य का अलग प्लेलिस्ट होगा और एक मंजर भाग 2 पुस्तक का अलग प्लेलिस्ट बना दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर बहुत सारा आपको प्लेलिस्ट मिलेगा झारखंड संबंधित प्रतियोगिता परीक्षा के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।